D.D. Academy में आप सभी का स्वाथ है आज हम recurring decimals के बारे में जानेंगे देखिए recurring decimals एक काफी ही एक स्वाभाविक चीज है और कभी-कभी हम तैयारी की जल्दिबाजी में इसको नजर अंदाज कर देते हैं और परिक्षा में जब टपक पड़ता है तो परिशानी का कारण बनता है तो आज हम जो recurring decimals सीखेंगे वो एकदम स्वाभाविक तरीके से सीखेंगे और इसमें X के वगैर इस्तेमाल किये हुए आवर्ती दशमलाव से कैसे हम धिन्य में परिवर्तित करेंगे उसे हम जानेंगे तो चलिए हम class की तरफ बरते हैं सवाल आ चुका है 0.7 के उपर देखिए बार है 0.81 के उपर बार मतलब देखिए लाल रंगी जो रेखा है हमने लाल रंग में दिया है कि आप अच्छी तरह देख सकें इसके लिए प्लस 3.83 के उपर बार है तो फिर हम इसे कैसे लिखते हैं चुकि बार है 0.7 है 7 बटे 10 नहीं लिखा जाता है चुकि बार है इसके लिए 9 लिखा जाता है और दसमलाओ के बाद एक संख्या इसलिए एक 9 उत्रा अब देखिए 81 है 81 का दसमलों के बाद 2 संख्या है और दोनों के उपर बार है तो हम 81 बाई 99 लिखेंगे जैसे हमने यहाँ पर लिखा है ठीक है हमने इसलिए क्या लिखा अब देखिए से हम काटेंगे नहीं हम काट भी सकते लेकिन हमें फाइदा नहीं है 99 है 9 का 99 है इसे अब काटेंगे नहीं ऐसे ही रख देते हैं प्लस देखिए 3 जो है 3 के बाद दसमलों है तो 3 को स्वतंतर रूप से लिख देते हैं यह से 3 यहाँ पर अब 0.83 है पहले प्लस मारते हैं अब देखिए 83 दसमलों के बाद 2 संख्या दोनों के उपर बार है इसलिए हम 83 भाई 99 है यहाँ पर भी प्लस मार देते हैं अब हमें जोड़ना है तो हम कैसे जोड़ेंगे तो देखिए 9 और 99 का लसर निकालेंगे 9 गुन 11,19 होगा उपर यह लाइट कीज दिया अब देखिए 9 से गर कटने है तो 9,9 कट जाएगा 11 से 7 को गुना करेंगे तो 77 होगा प्लस देखिए 99 से 99 कट गया तो 81 डायरेक्ट उतर गया फिर देखिए 99 से 99 कट गया 83 डायरेक्ट उतर गया प्लस 12,83 उतार दिया फिर देखिए यह प्लस 3 बचा हुआ है इसलिए प्लस 3 हमने फिर से लिख दिया प्लस 3 अगर 77, 81, 83 को जोड़ेंगे तो यह आपका होगा 241, यह 241 कहां से आया 77, 81, 83 को जोड़ने के बाद 241 हुआ तो कहने का मतलब अब यह 241 बटे 99 हो गया है पहले 3 को तो ऐसे ही उतार देते हैं अब 241 को हम 99 से अगर भाग देंगे तो 99 दो बार जाएगा 99 दुनी, 198 तो हमने 2 पुनांग लिख दिया अब 198 हो गया अब 241 से 198 घटाएंगे तो 43 बचेगा तो 43 बटे 99 हो गया अब बराबर 3 और 2 को चोड़ेंगे तो 5 होगा तो 5 पुनांग 43 बटे 99 हो जाएगा देखी यही इसका आंसर है तो आशा करता हूँ कि यह आप सवाल को बहुत अच्छी तरह समझ गये होंगे और यह बहुत सहज तरीका है इसे आप समझ चुके होंगे अब देखी इसके उपर कुछ सवालों को करते हैं जिसमें कुछ variation होगा उस variation को भी समझते हुए हम सवालों को कैसे सर सॉल्ट करेंगे तो चलिए जैसे 83.3 है पहले की सवाल की तरह हम इसे करेंगे लेकिन मैंने जो दिखाया तीन के उपर बार का मतलब क्या होता इसे भी एक बार तुबा समझ लेते हैं इसका मतलब होता है 83.3 के उपर चुकी बार है तीन हम अनन्त बार है मतलब बार बार रिपीट हो रहा है इसी लिए इसको repeating decimal रेकरिंग decimal लाओ प्रतिवर्ति दस मलाओ आवर्ति दस मलाओ इन तरह के शम्दू से इसे पुखारा जाता है अब इसका तरीका तो हमें पता है अगर 83.3 बार बार अनन्त हो रहा है तो हम क्या लिखेंगे 83 पॉइंट के जगा पे ब्लस और चुकी तीन के उपर बार है इसलिए तीन बटे नौ तो तीन को नौ से काट दिया तीन तीन लिख दिया अब देखिए 83 प्लस को अब प्लस हटा के क्या करेंगे एक बटे तीन डाइरेक लिख देंगे ऐसे 83 पुनांग एक बटे तीन तो मतलब कितना आसान है समझ लीजिए जैसे किताबों में दिखाया जाता है कि आपको X लेने की ज़ोरत ही है के लेने की ज़ोरत है वैसी ज़ोरत यहां पर नहीं होता है अब एक दूसरे सवाल पर जाते हैं इसे ध्यान देखिए 7.06 इसमें इसमें अंतर क्या है देखिए यहां पर दसमलों के बाद 06 है लेकिन 6 के उपर केवल आवर्ती होने का रेकरिंग होने का सिम्बॉल है मतलब कहने का मतलब यह क्या है देखिए 7.006 बार-बार नहीं हो रहा है 6 जो है वो बार-बार आ रहा है तो 6 के उपर यह लाइन का मतलब है 6 रेकरिंग हो रहा है 6 अनंद तक जा रहा है इसको कैसे करेंगे फिर चुकि 7 दसमलों के पहले है तो हमने 7 प्लस कर दिया अब देखिए 0 6 को हमने लिखा पहले और उसमें जिसके उपर बार नहीं है उसको घटा दे बले यहाँ पे 0 हमने घटाया है क्यों? क्योंकि यहाँ पे 0 के उपर बार नहीं है और हमारी दो संख्या है दो दसमलों के बाद दो संख्या है एक संख्या में नौ है तो ये बार है तो उस बार के लिए जैसे हम नौ लिखते हैं वो नौ को लिख दिया और दसमलों के बाद दो संख्या था तो हमने दूसरी संख्या के रुप में जीरो लिख दिया फिर से दोड़ाता हो, दसमलों के बाद दो संख्या था, उसमें छे के उपर बार था, तो हमने पने दसमलों के बाद दोनों संख्या लिखा, फिर घटाया क्या, जिस संख्या के उपर बार नहीं है, फिर बटे मारा, फिर दसमलों के बाद एक संख्या के उपर बार था, उसक को उतारते आशा करता हूं सबग चुके हैं अब यह हो गया 6 7 7 प्लस 6 बटे 90 अब 6 से आप सीधा कार रहते हैं 156 नबबे तो बड़ाबर क्या हो गयता है 7 पुनांक 1 बटे 50 तो आप समझ गए कितना आसान है इस तरह से करना अब एक तीसरे सवाल पर आते हैं 83.234 देखी यह पहले कर चुके इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि तीनो संख्या के उपर जो है आपका बार है तो हम इसे क्या लि 999 बे लिग दिया अब ये कटते हैं कटने के बाद 9 से कारते हैं तो 111 होता है 234 को हम 9 से कारते हैं तो 26 होता है तो इसका बड़ाबर 83 अब प्लस हड़ जाएगा 83 पुनांक 26 बटे 111 ये इसका उत्तर हो जाएगा अब चौथे पे आते हैं अब देखी इसी को हमने लिए 83. 83.204 अब देखेंगे यहां पर जैसे तीनों संख्या में बार था यहां पर केवल 4 के उपर बार है मतलब इस तरह की हालत है तो इसे कैसे करेंगे तो देखी 83 प्लस तो हो गया 204 को हमने लिग दिया माइनस हमने 20 घटा दिया देखी ये 20 हमने घटाया यहां पर अब देखी एक संख्या के उपर 12 था इसके लिए 9 था और दसमलो के बाद तीन संख्या था तो एक संख्या में 12 था तो उसके लिए 9 लिखा और दूसरे 2 संख्या के लिए 20 बेठा दिया जैसे देखी यहां पर दसमलोग के बाद दो संख्या था, एक संख्या के उपर बार था, तो जिसके उपर बार था उसके लिए नौ लिखा था, और दसमलोग के बाद जोकी दो संख्या था, इसके लिए एक सुनना यहां दावा था, इसी तरह यहां पे दसमलोग के बाद तीन संख्या है, और एक सं संख्या होना चाहिए एक संख्या 9 हो गया है इसलिए हमने 2 सुनना बढ़ा दिया तो ये आपके पास अवश्य क्लियर हो चुका होगा ये बात अब बड़ाबर कितना आया बड़ाबर जो आया 83 प्लस अब देखिए 204 से 20 घटाएंगे तो 184 होगा 184 बटे 900 अब इसे काटें काटेंगे तो 904 से काटेंगा 225 होगा चार से यहां पर काटेंगे तो चर्चो के 16 दो हुआ 24 चर्चो के 24 तो क्या होगा 83 पुनांग 46 बटे 225 ये इसका उत्तर हो गया अब देखिए 0.83 है और यहां पर 3 के उपर बार है ठीक है ऐसी हालत में क्या होगा तो हम बराबर लिखेंगे देखिए यहां पर 83 दो संख्या है माइनस 8 क्यों 8 लिखा कि 8 के उपर बार नहीं है दसमलों के बाद है दसमलों के बाद 2 संख्या है एक संख्या के उपर बार है तो 9 आया और दूसरे संख्या के लिए 0 आया तो बड़ाबर क्या हुआ 75 बटे 90 हो गया अब हम 15 से काटते हैं 15-75 और 90 को काटते हैं 15-90 बड़ाबर क्या हो गया पांच पटे 6 तो आशा करता हूं आवर्ती दस्मलाव में जितने प्रकार होते हैं सारे को हमने यहां पर कौबर कर लिया और हमें कोई एक स्वेगरे लेने की जोड़त नहीं हुई एकदम सीधे सरल सहज तरीके से आप में से किया और इसे आप दो-तीन बार प्रैक्टिस कर लेंगे तो फिर आपकी सारी समश्चा हैं समथ हो जाएगी आवर्ती दस्मलाव से जुड़े हुए सवालों को सॉल्व करने के लिए तो आप सभी का अब मैं आप लोगों से इतना ही गुजारिश करना चाहूंगा कि जिनोंने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है या जिने मेरी नोटिफिकेशन अब नहीं मिल रहे हैं उनको मैं ये कहूंगा कि फिर से एक बार सब्सक्राइब करें बेल बटन को दबाएं क्यो नहीं करता है तो आपको चाहते हुए भी शायद मेरा नोटिफिकेशन नहीं मिल रहा होगा और इसे अपने दोस्तों में आवश्य शेयर करें तो आपने समय दिया इसलिए आप सभी को मेरा बहुत बहुत धन्यवाद ओक्यदन बबाए थैंक यू जैहिन